भारतीय फिल्में हमेशा से ही नायक प्रधान रही हैं, जिनमें नायिकाएं सिर्फ सजावट के सामान की ही तरह पेश की जाती हैं। लेकिन कभी-कभी कुछ फिल्मकारों ने इस परंपरा को तोड़ने का प्रयास किया और नायिकाओं पर केंद्रित ऐसी फिल्में बनाई जिनमें नायक महज खाना पूर्ति करते नजर आए। साल उन्नीस सौ नवासी में आई श्रीदेवी स्टारर ChaalBaaz कुछ ऐसी ही फिल्म थी। लक्ष्मी प्रोडक्शंस के बैनर तले इस फिल्म का निर्माण किया था A.Purnachandra Rao ने तथा इसके निर्देशक थे पंकज पराशर। फिल्म की कहानी लिखी थी राजेश मजुमदार ने, पटकथा लिखी थी कमलेश पांडे और पंकज पराशर ने तथा संवाद लिखे थे कमलेश पांडे ने। तकरीबन दो घंटे पैंतीस मिनट लंबी इस फिल्म को रिलीज किया गया था आठ दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को तथा इसके प्रमुख व सहायक भूमिकाओं में नजर आए थे Sridevi, Sunny Deol, Rajinikanth, Anupam Kher, Rohini Hattangadi, Annu Kapoor, Saeed Jaffrey, Shakti Kapoor, Aruna Irani, Kader Khan, Aftab Shivdasani, Johnny Lever आदि। फिल्म ChaalBaaz अपने शानदार गीत संगीत के लिए भी जानी जाती है, जिनके बोल लिखे थे Anand Bakshi ने तथा धुन तैयार किया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी ने। फिल्म में कुल पांच गाने रखे गए थे, जिनके बोल हैं तेरा बीमार मेरा दिल, न जाने कहां से आई है, गड़बड़ हो गई, नाम मेरा प्रेम कली और भूत राजा। फिल्म के इन गीतों में अपनी मधुर आवाज दी थी कविता कृष्णमूर्ति, अमित कुमार, मोहम्मद अजीज, सुदेश भोसले, जॉली मुखर्जी और Johnny Lever ने। चलिए अब जान लेते हैं इस फिल्म से जुड़ी पंद्रह खास अनसुनी बातें। Fact number one, film Chaalbaaz साल उन्नीस सौ नवासी में सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों के छठवें स्थान पर रही थी। इसका कुल बजट था तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए तथा इसने बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ रुपए कमाए थे। इस लिहाज से फिल्म को सुपरहिट घोषित किया गया था। इस साल कमाई के मामले में पहले स्थान पर रही फिल्म मैंने प्यार किया, जिसने चौदह करोड़ रुपए कमाए और ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर कहलाई। दूसरे स्थान पर रही फिल्म राम लखन, जिसने नौ करोड़ रुपए कमाए और सुपरहिट कहलाई तथा तीसरे स्थान पर रही फिल्म त्रिदेव, जिसने आठ करोड़ पचास लाख रुपए कमाए और यह भी सुपरहिट कहलाई। फैक्ट नंबर टू, इस फिल्म के बनने में इसके निर्देशक पंकज पराशर की पिछली फिल्म जलवा का बेहद अहम योगदान रहा। दरअसल पंकज अपनी फिल्म जलवा की एडिटिंग प्रसाद स्टूडियो में करवा रहे थे। इसी दौरान एक दिन वहां पर स्टूडियो के मालिक व मशहूर फिल्म निर्माता एल वी प्रसाद आए और उन्होंने फिल्म के कुछ फुटेज देखे जो कि उन्हें बेहद पसंद आए। एल वी प्रसाद ने इसकी चर्चा अपने एक निर्माता मित्र A.Purnachandra Rao से की और पंकज पराशर की खूब तारीफ की। अगले ही दिन राव साहब ने पंकज पराशर से मुलाकात की और अपने लिए एक स्टाइलिश फिल्म बनाने के लिए कहा। पंकज फिल्म के लिए मान तो गए, लेकिन शर्त रखी कि उन्हें फिल्म में श्रीदेवी चाहिए। इस पर राव साहब ने कहा कि बिल्कुल श्रीदेवी मिलेगी, लेकिन इन दिनों वो जितनी लोकप्रिय हैं, अगर आपके पास अच्छा विषय ना हो तो वो फिल्म नहीं करेंगी। बस फिर क्या था, पंकज पराशर ने उन्हें फिल्म सीता और गीता का रीमेक बनाने का सुझाव दिया, जिसे श्रीदेवी चाहकर भी मना नहीं कर सकती थी, क्योंकि पूरी की पूरी फिल्म उन्हीं पर केंद्रित होती। Fact number three, Pankaj Parashar ने फिल्म सीता और गीता को रीमेक करने का मन तो बना लिया, लेकिन उन्होंने ओरिजिनल फिल्म के किरदारों और घटनाक्रम में कई बदलाव किए। इसी दौरान एक दिन पंकज जी की मुलाकात अपने मित्र कमल हासन जी से हुई और उन्होंने जब बदलाव के बारे में बताया तो कमल हासन ने सलाह दिया कि आपको असल फिल्म के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। हालांकि उस वक्त तो पंकज पराशर मान गए, लेकिन आगे चलकर उन्होंने अपने ही मन का किया और फिल्म में कई बदलाव किए।
फैक्ट नंबर फोर, जब पंकज पराशर फिल्म का ऑफर लेकर श्रीदेवी से मिले और फिल्म की स्क्रिप्ट सुनाई तो उन्हें कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि श्रीदेवी ने ओरिजिनल फिल्म सीता और गीता देखी है या उसके बारे में सुना भी है। श्रीदेवी कहानी सुनकर कुछ यूं उत्साहित थी जैसे वो बिल्कुल अनकही और अनसुनी कहानी सुन रही हो। पर आगे चलकर पंकज जी को जब यह पता चला कि श्रीदेवी का कहानी सुनने का अंदाज ही कुछ ऐसा है तो वो चौंक गए। साथ ही उन्हें यह जानकर भी हैरानी हुई कि श्रीदेवी ओरिजिनल फिल्म सीता और गीता कई दफे देख चुकी हैं। Fact number five, Sunny Deol शुरू में यह फिल्म करने को तैयार नहीं थे क्योंकि इसमें उनकी भूमिका न केवल छोटी थी बल्कि उनके करने के लिए इसमें कुछ भी खास नहीं था। खैर, पंकज पराशर ने उनका पीछा कई दिनों तक किया, तब कहीं जाकर उन्होंने फिल्म के लिए हामी भरी, लेकिन शर्त यह रखी कि उन्हें इस भूमिका के लिए स्पेशल अपीयरेंस के तौर पर क्रेडिट दिया जाएगा। कहा जाता है कि पंकज पराशर इसके लिए तैयार भी हो गए, लेकिन सच तो यह है कि फिल्म के कास्टिंग में Sunny Deol को स्पेशल अपीयरेंस के तौर पर नहीं बल्कि रेगुलर एक्टर के तौर पर क्रेडिट मिला है। हालांकि उन्हें फिल्म के क्रेडिट सेक्शन में अन्य स्टार्स मसलन श्रीदेवी, Rajinikanth और Anupam Kher से पहले रखा गया है। फैक्ट नंबर सिक्स, अस्सी के दशक की सर्वश्रेष्ठ भूमिकाओं पर बात करते हुए फिल्म फेयर मैगजीन ने लिखा कि फिल्म ChaalBaaz में श्रीदेवी के द्वारा दिया गया बेहतरीन परफॉर्मेंस पूरे दशक का चौथा सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस है। इसमें श्रीदेवी ने जिस प्रकार खुद को अलग अलग दो भूमिकाओं में पेश किया है वो बिरले ही कोई अभिनेत्री कर पाती। इसके अलावा रेडिफ डॉट कॉम ने श्रीदेवी के द्वारा निभाई गई दोहरी भूमिकाओं को पच्चीस सबसे बेहतरीन दोहरी भूमिकाओं में शामिल किया है। फैक्ट नंबर सेवन, इस फिल्म के लिए श्रीदेवी के समर्पण का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उन्होंने इसके एक गाने न जाने कहां से आई है की शूटिंग बुखार में तपते हुए किया था। वो भी शूटिंग में बारिश की कृत्रिम फुहारे भी लगाए गए थे। हालांकि उनका यह मेहनत रंग लाया और साल उन्नीस सौ नब्बे में आयोजित पैंतीसवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी हासिल हुआ। जानकारी के लिए बताता चलूं कि इस श्रेणी में श्रीदेवी को ChaalBaaz और चांदनी के लिए दो नामांकन मिले थे। फैक्ट नंबर एट, यह फिल्म मशहूर नृत्य निर्देशिका सरोज खान के लिए सफलता के नए आयाम लेकर आई। इसके गीत न जाने कहां से आई है के लिए उन्हें बेस्ट कोरियोग्राफर का फिल्म फेयर अवार्ड हासिल हुआ था। यह उनके कैरियर का लगातार दूसरा फिल्म फेयर अवार्ड रहा। इसके पिछले साल उन्हें फिल्म तेजाब के गीत एक दो तीन के लिए भी अवार्ड मिला था। फैक्ट नंबर नाइन, उन दिनों के फिल्म पत्रिकाओं में अनिल कपूर और इस फिल्म से जुड़े दो किस्से बेहद मशहूर हुए। पहला किस्सा कुछ यूं है कि शुरू में दो नायकों में से एक की भूमिका अनिल को ऑफर हुई थी, लेकिन श्रीदेवी को महत्वपूर्ण भूमिकाओं में देखकर उन्हें लगा कि उनका रोल दब जाएगा, अतः उन्होंने फिल्म छोड़ दी। इसके विपरीत दूसरा किस्सा कुछ यूं है कि फिल्म में Sunny Deol को साइन किया जाना अनिल कपूर और बोनी कपूर को बेहद नागवार गुजरा और उन्होंने सनी को फिल्म से निकलवाने की कोशिश की थी। हालांकि ये दोनों ही किस्से एक दूसरे के बिल्कुल विरुद्ध हैं, अतः किसी एक पर भी यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल लगता है। फैक्ट नंबर टेन, फिल्म में Anupam Kher एक अलग तरह की खलनायकी करते नजर आए थे और इसके लिए उन्होंने फिल्म के मेकर्स को दो बेहद अहम सुझाव भी दिए थे। उन्होंने अपने किरदार को और डरावना बनाने के लिए अपने एंट्री पर एक विशेष प्रकार का बैकग्राउंड ट्यून सुझाया, साथ ही अपने नाक को भी नुकीला करने की सलाह दी।
फैक्ट नंबर नाइन, फिल्म का वो दृश्य तो आपको याद ही होगा जिसमें श्रीदेवी रोहिणी हट्टंगड़ी के किरदार का मेकअप करती हैं और उन्हें बेहद कुरूप बना देती हैं। यहाँ आपको यह जानकर बड़ी हैरानी होगी कि रोहिणी का यह डरावना मेकअप किसी मेकअप आर्टिस्ट ने नहीं बल्कि फिल्म के निर्देशक पंकज पराशर के कहने पर खुद श्रीदेवी ने किया था। गौरतलब है कि श्रीदेवी ने इस काम को अंजाम देने के लिए सेट पर मौजूद सामानों का नहीं बल्कि खुद के निजी मेकअप किट का इस्तेमाल किया था। Fact number twelve, Sunny Deol और Rajinikanth के फैंस इस फिल्म में उनकी छोटी भूमिकाओं से बेहद नाराज हुए थे, जिसका सबसे बड़ा कारण था फिल्म के पोस्टर्स में उनकी बड़ी बड़ी तस्वीरें होना। फैंस को लगता था कि उनके हीरोज बड़ी भूमिकाओं में दिखेंगे, लेकिन वो थिएटर से नाराज होकर लौटते। इस फिल्म के रिव्यूज में उन दिनों यह भी कहा गया कि इन दोनों अभिनेताओं के जगह पर Johnny Lever जैसे हास्य कलाकार भी रख लिए जाते तो फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता। वैसे जानकारी के लिए बता दूं कि यह एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसमें दोनों अभिनेताओं ने एक साथ काम किया है। फैक्ट नंबर थर्टीन, इस फिल्म का लोकप्रिय गीत न जाने कहां से आई है, जिसने उन दिनों खूब धूम मचाई थी, दरअसल एक कॉपीड सॉन्ग है। अगर आपने साल उन्नीस सौ पचासी में आई स्टीवी वंडर के गीत पार्ट टाइम लवर को सुना हो तो हमारी बात से जरूर इत्तेफाक रखेंगे। फैक्ट नंबर फोर्टीन, इस फिल्म की शूटिंग के दौरान Rajinikanth श्रीदेवी के नाम को अलग ही अंदाज में पुकारते थे। दरअसल Rajinikanth यहाँ भी अपने स्टाइल से बाज नहीं आते और उन्हें श्रीदेवा कहकर बुलाते। यह सुनकर सारी यूनिट की हंसी छूट जाती, जिसे श्रीदेवी भी मन ही मन एंजॉय करती। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, फिल्म के निर्देशक पंकज पराशर बताते हैं कि फिल्म की शुरुआती शूटिंग के दौरान श्रीदेवी बेहद रिजर्व और चुप चुप रहती थीं। ऐसे में पंकज पराशर उनसे बात करने के लिए उनकी मेकअप आर्टिस्ट और सेक्रेटरी का सहारा लेते। खैर, कुछ ही समय बाद पंकज जी ने श्रीदेवी को फिल्म के कुछ रशेज दिखाए, जिसके बाद दोनों एक दूसरे से खुल गए, जो फिल्म के बेहतरी के लिए सकारात्मक कदम साबित हुआ। तो ये थी बेहद लोकप्रिय फिल्म ChaalBaaz पर हमारी एक विशेष प्रस्तुति। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर भी कर दें तथा ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल का बटन दबाना न भूलें। धन्यवाद।